कैसे हो तुम सब? चलिए, जैसा कि मैंने बताया था कि भाग पाँच में हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो कि रीजनिंग एबिलिटी पर होंगे। ये पिक्चर आधारित क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला हम जो क्वेश्चंस का प्रकार कर रहे हैं, टाइप ऑफ क्वेश्चन कर रहे हैं, that is odd one out. Odd one out में क्या होगा बेटा कि आपके पास चार फिगर्स दे रखी होंगी और उनमें से कोई एक फिगर बाकी तीन से डिफरेंट होगी, तो you have to select. So सबसे पहले हम प्रैक्टिस करते हैं नंबर वन की। सबसे पहला देखिए, अब इस फिगर को हम रीड करते हैं। यहाँ फोर स्क्वेयर्स हैं, यहाँ फोर पाइस बनी हुई है, यहाँ फोर रेक्टेंगल्स हैं, जबकि यहाँ पर ओनली थ्री पार्ट्स हैं। तो इसमें करेक्ट ऑड वन आउट होगा answer D. Come to this question. अब यहाँ देखिए, ये अरेंजमेंट, ये अरेंजमेंट सेम है, ये अरेंजमेंट सेम है, बट ये डिफरेंट है। तो हमारा ऑड वन आउट कौन सा हो जाएगा? ये। कम टू द नेक्स्ट. अब यहाँ देखिए, जो अगर आप चारों फिगर्स को ध्यान से देखेंगे तो फिगर्स में जो लाइंस हैं वो असेंडिंग ऑर्डर में, असेंडिंग मतलब बढ़ रही हैं, ठीक है। तो यहाँ असेंडिंग ऑर्डर है, देखो एरो जो है असेंडिंग सबसे बड़ी लाइन के साथ है, यहाँ एरो सबसे बड़ी लाइन के साथ है, यहाँ एरो सबसे बड़ी लाइन के साथ है, बट यहाँ पर एरो जो है वो सबसे शॉर्ट लाइन के साथ है। तो हमारा ऑड वन आउट कौन हो जाएगा? Part C. Come to next. यहाँ देखिए एरोज दिए हुए हैं, बट हमने एरो की डायरेक्शंस को देखना है। यहाँ पर एक एरो जो है सीधा है तो दूसरा उल्टा, यानी रिवर्स डायरेक्शन में जा रहा है। यहाँ it's okay, ये भी ओके है, ये भी ओके है, बट पार्ट थर्ड में देखिए दोनों एरोज की डायरेक्शन सेम है। So part three is the odd one out in this. Next पे आते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर तो आपको पता चल ही गया होगा, ये अल्फ़ाबेट्स हैं और ये अलग से फिगर दी हुई है। So part four is the right answer. अब यहाँ देखिए ए सी बी और डी। अब इसमें क्या करेंगे, देखिए यहाँ बहुत ध्यान से देखना है आपने। ये जो तीन है ये आपके कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट क्या होते हैं? जब हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स की बात करते हैं तो उसमें ए ई आई ओ और यू, ये सारे वॉवल्स हैं, यानी कि स्वर हैं। जैसे हिंदी में स्वर होते हैं ऐसे ही इंग्लिश में वॉवल्स होते हैं। तो यहाँ पर ए जो है वो वॉवल है, सी बी डी, यानी कि जो बाकी वर्ड्स, जो, जो बाकी अल्फ़ाबेट्स होते हैं उनको कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। तो ये सारे कॉन्सोनेंट। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर होगा ए। कम टू नेक्स्ट। यहाँ देखिए एक जो स्क्वायर है उसी का रेप्लिका, यानी कि उसी की तरह ही दोहराते हुए दूसरी फिगर बनाई हुई है। यहाँ स्क्वायर एंड स्क्वायर है, यहाँ सर्कल इन सर्कल है, और ये फिगर भी ये फिगर सेम है, बट इसमें क्या किया हुआ है, इसके अंदर बना दिया गया। तो right answer is part three. Come to next. यहाँ देखिए जो स्क्वायर है वो दो डायगनल्स के कारण इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है, फोर पार्ट्स में, यहाँ फोर पार्ट्स में है, यहाँ इक्वल फोर पार्ट्स में है, but this one is different. कई बार आपको देखने से ही पता चल जाएगा। कम टू नेक्स्ट। अब हम यहाँ देखेंगे, देखिए यहाँ पर जो सर्कल है उसके अगर अंदर जो है वो हेक्सागोन बना होता है। हेक्सागोन क्या फिगर होती है बेटा? जिसमें सिक्स साइड्स होती है, one two three four five and six, ठीक है। अब यहाँ भी हेक्सागोन अंदर है, यहाँ भी अंदर है, यहाँ भी अंदर है, बट यहाँ देखिए हेक्सागोन नहीं रहा ये, है ना, थ्री साइड्स रह गई हैं। तो Option four is the right answer. Move to the next question. अब यहाँ देखिए, ये ट्राइंगल है और ट्राइंगल के अंदर लाइंस है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखो यहाँ पर हमने लाइंस को गिनना है। यहाँ वन लाइन है, यहाँ थ्री है, यहाँ पर फोर लाइंस हैं और यहाँ पर फाइव हैं। अब देखिए वन ऑड नंबर है, थ्री भी ऑड नंबर है, फाइव भी ऑड नंबर है, बट फोर क्या है, इवन नंबर, क्योंकि ये दो से भाग होता है, दो के पहाड़े में आता है। और, और आपको पता है इवन नंबर्स कौन से होते हैं, जिनका वंस प्लेस पे ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स और एट आता है, बाकी सारे नंबर्स ऑड कहलाते हैं। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा हमारा option three. Come to the next question. अब यहाँ देखिए एक स्क्वायर है, अंदर है सर्कल, यहाँ सर्कल है, अंदर स्क्वायर, और यहाँ क्या है, स्क्वायर है और उसके इनसाइड सर्कल है, बट यहाँ पर अंदर कोई भी फिगर नहीं है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option four. Come to the next figure. अब यहाँ देखिए, यहाँ दो डॉट्स बाहर हैं, यहाँ डॉट अंदर है और एक बाहर है, एक अंदर, इनसाइड है, आउटसाइड है, इनसाइड है, आउटसाइड है। तो ये जो तीन फिगर्स हैं इनमें क्या है, डॉट इनसाइड ज़रूर है, बट यहाँ पर कोई भी डॉट इनसाइड नहीं है। So option A is the right answer. Come to the next. यहाँ देखेंगे, देखिए ये वही क्वेश्चन आ गया जो मैंने अभी आपको बताया था वॉवल्स वाला। यहाँ वॉवल ए है, वॉवल यू है, वॉवल ई है, बट बी कॉन्सोनेंट है। तो यहाँ डिफरेंट क्या हो जाएगा, बी, यानी option four is the right answer. Come to the next. यहाँ देखिए ट्रायंगल के नीचे ट्रायंगल है, रेक्टेंगल के नीचे रेक्टेंगल है, और ये जो है पेंटागन के नीचे पेंटागन है, बट यहाँ पर क्या है, रेक्टेंगल के नीचे ट्रायंगल है। तो option A is the right answer. Come to the next. यहाँ आपने दो चीज़ें देखनी है। सबसे पहला देखना है कि तीनों चारों फिगर्स जो हैं एक साइड से ओपन है, ये हमारा, ये हमने देख लिया, चारों एक जैसी हैं। दूसरा देखना है ये जो ओपन साइज है ये किस तरफ खुल रहा है, ये एक साइड की तरफ खुल रहा है, ये भी साइड की तरफ खुल रहा है, ये भी एक साइड की तरफ खुल रहा है, बट ये बाहर की तरफ खुल रहा है जहाँ पर कोई भी लाइन सेगमेंट नहीं है। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा option three. Come to next part. यहाँ देखिए, यहाँ आपको एक लाइन कट करती हुई दिखेगी, वो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, but here it is absent. So option three is the right answer. Come to next. यहाँ देखिए ये तीनों स्माइली एक जैसे हैं, that one is odd one out. Option A is the right answer. देखिए यहाँ पर एक क्रॉस है और एक ग्रेटर का साइन है, क्रॉस है, ग्रेटर का साइन है। अब यहाँ क्या है, आपने ये देखना है कि दोनों जो हैं आमने सामने हैं, पोजीशन जो है आमने सामने, यहाँ भी आमने सामने है, यहाँ भी आमने सामने है, बट यहाँ पर जो है वो पास आ गए हैं। तो यहाँ option two is the right answer. Come to the next. यहाँ देखिए ये फिगर लाइन सेगमेंट से बनी हुई है, ये भी लाइन सेगमेंट से बनी हुई है, ये भी लाइन सेगमेंट से बनी है। ये कौन सी फिगर है, वन टू थ्री फाइव पेंटागन है क्योंकि फाइव साइड्स हैं, ये स्क्वायर है और ये हेक्सागोन है, बट सर्कल में कोई भी लाइन सेगमेंट नहीं है। तो option three is the right answer. अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट पर। यहाँ पर एक क्वेश्चन फिगर दी हुई है और आपने इसमें से आंसर फिगर ढूंढकर निकालनी है। तो सबसे पहले इसका सबसे आसान तरीका बच्चों क्या है कि जो ये हमारा पोर्शन रह गया है हम उसको ड्रॉ करते हैं। देखिए ये यहाँ ऐसी लाइन है, हम इसको ऐसे ड्रॉ करेंगे और इसको ऐसे एक्सटेंड कर देंगे। इसी का रेप्लिका बनाना है, इसके जैसा बनाना है हमने, तो हम इसको बनाते हैं और यहाँ पर ये आ जाएगा ट्रायंगल। तो ये हमारी कौन सी फिगर लग रही है, ये लग रही है option three is the right answer.
Come to the next figure. अब यहाँ भी हम इसको इसको देखकर कंप्लीट करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट ड्राइंग। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे बनाते हैं, फिर हम इसे ऐसे बनाते हैं, ऐसे ड्रॉ करेंगे और ऊपर से एक लाइन। तो ये बच्चों कौन सी फिगर लग रही है? ये लग रही है option three is the right answer. Move to the next figure. अब देखो यहाँ पर हम इस लीफ को पूरा करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर एक पेटल बनाएंगे और यहाँ पर हम कलर कर देंगे। आपको थोड़ा सा रफ आइडिया मिल जाएगा कि कैसी फिगर बन रही है और ये फिगर मैच कर रही है हमारे इस ऑप्शन से। So option one is the right answer. इसका क्वेश्चंस को करने का सबसे आसान तरीका यह है कि आप खुद यहाँ ड्रॉ कीजिए, बना के देखिए और फिर देखिए किससे रिजेम्बलेंस हो रही है, किसके जैसा लग रहा है ये। मूव टू द नेक्स्ट. यहाँ देखिए हम पहले सर्कल को बड़ा बनाते हैं और उसके बाद ये बना के इसके अंदर कलर फिलअप कर देते हैं। अब ये फिगर आपको बेटा कैसी लग रही है? ये जो फिगर है ये हमें इसके जैसी लग रही है ना। So option A is the right answer. Next है, यहाँ हमने देखना है कौन सी फिगर है ये। This is one easy question. यहाँ देखिए ये तीनों में ही एक जैसी फिगर है और इसकी जैसी रिजेम्बलेंस फिगर जो है वो दो दिखने में लग रही है, बट ये है क्योंकि यहाँ पर ये इस तरह से बना हुआ है। So option two is the right answer. आपने करते समय बहुत ध्यान रखना है। चलिए move to the next figure. यहाँ हम इसे कंप्लीट करते हैं। पहले सीधी लाइन डालेंगे, फिर हम स्लांटिंग लाइन डालेंगे, फिर हम क्रॉस करेंगे। तो ये कौन सी फिगर लग रही है? ये मुझे लग रही है option one. So option one is the right answer. Move to the next figure. देखिए इसमें हम पहले ऐसे बनाते हैं और उसके बाद ये अंदर का स्क्वायर पूरा करते हैं और उसके बाद हम बनाते हैं इसका फ्लावर यूँ। तो ये फिगर किसकी जैसी लग रही है बेटा? ये फिगर लग रही है ऑप्शन टू की तरह। तो option two is the right answer. Move to the next figure. अब यहाँ देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक स्क्वायर बनाते हैं, यहाँ बनाते हैं, दोनों को ज्वाइन करते हैं, यहाँ स्क्वायर बनाते हैं और यहाँ स्क्वायर बनाते हैं। तो ये हमारी रिजेम्बलेंस किससे हो रही है? ये हमारी हो रही है option A is the right answer. Move to the next figure. यहाँ भी हम पहले इसको पिक्चर को यहीं कंप्लीट करेंगे, ऐसे ड्रॉ करेंगे और इस लीफ को कुछ यूँ लेके जाएंगे। अब देखिए ये फिगर कहाँ लग रही है? ये हमारी लग रही है option three is the right answer. तीनों लगभग एक जैसी लग रही है, बट आपने बहुत ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ देखो बाउंड्री बाहर जा रही है, यहाँ लीफ मोटी हो रही है और यहाँ हमारी बिल्कुल करेक्ट फिगर है। नेक्स्ट पे आते हैं। देखिए ये रिवर्स यू है, दोनों ही उल्टे यू हैं और यहाँ हमारा सीधा यू जाएगा। सीधा यू में कौन सा साइन है? ये वाला, जिसके दोनों ऊपर इन्वर्टेड ट्राइंगल्स बने हुए हैं। Option two is the right answer. Move to the next figure. यहाँ हम ड्रॉ करते हैं दो डॉट्स। अब यहाँ ध्यान से देखना है, ये डॉट के बाहर की तरफ से है तो हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे और यहाँ से होता हुआ उसके अंदर की ओर जा रहा है, तो साइन रिवर्स हो रहा है, यहाँ ऐसे जा रहा है ये, ध्यान से देखिए, ठीक है। तो हमारी ये फिगर कौन सी लग रही है? ये दोनों दिखने में एक जैसी हैं, बट हमें ध्यान रखना है ये लाइन इसके यहाँ लेफ्ट साइड से आ रही है और राइट में जा रही है, और इसमें ये राइट में आ रही है, लेफ्ट में जा रही है। दिखने में दोनों एक जैसे हैं, बहुत ध्यान से करना है आपने ये वाला क्वेश्चन। तो ये है हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए।
नेक्स्ट फिगर पे आते हैं। यहाँ हम पहले ड्रॉ करेंगे, स्क्वायर बनाएंगे, उसमें कलर करेंगे और यहाँ एक सर्कल बना देंगे। अब देखिए ये दोनों दिखने में एक जैसी लग रही हैं, बट यहाँ सर्कल जो है वो एम्प्टी है, खाली है। तो हमारा जो रहे राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर टू होगा। अब हम आ रहे हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन में क्या करना है, हमने सर्कल इस तरह से ड्रॉ करना है, ऐसे बनाना है, डॉट लगानी है और एक लाइन डाल देनी है। अब ये हमारी फिगर किस तरह बन रही है, ये बन रही है पोर्शन फोर की तरफ। So option four is the right answer here. और इसके साथ आज की वीडियो होती है ख़त्म। नेक्स्ट टाइम मैं इंग्लिश पैसेजेस लेकर आऊँगी हमारे कॉम्प्रिहेंशन के, जिसमें से आपको फिलअप्स भरने होंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।